कपड़े धोने वाली बहू जितना तो घर में राशन नहीं आता उससे कहीं ज्यादा डिटरजेंट पाउडर का खर्चा है इसकी शादी करवा दो शादी जाए अपने घर में ही करे का फिर चाहे घर के कपड़े दोने हो या पुरे गाउं की ठीक बोल रही हो देखता हूं मैं कोई लड़का वो दिन भी आ जाता है जब वीभा को देखने लड़के वाले आ जाते हैं लड़की मुझे अच्छी लगी होने वाली सास कहती है बेटी अगर कुछ पूछना है तो पूछलो बैसे तो हमारी लड़की बहुत ही शर्मिली है जो बोल दो वो मान लेती है इसे क्या पूछना होगा अरे कैसी बात करी हो मा मुझे इन लोगों की घर रहना है सवाल तो कई है हाँ हाँ बेटा पूछलो ना क्या पूछना है आप लोगों की घर कपड़ी कौन धोता है? सास का मूँ बन जाता है तेखो, अगर तुम ये कहना चाहती हो कि तुम्हें कपड़े धोने नहीं आते तो सुन लो कपड़े मैं ही धोती हूँ लेकिन तुम्हारे आज आने के बाद मैं रुमाल तक नहीं धोँगी रचो परायना भागेवान बहु बेचारी घर आई नहीं उसे डराना शुरू कर दिया वो क्या है ना बिट्या अभी तक तो ये कल्लू की मा ही धोती थी लेकिन अब तुम्हारे पापा तो दहज में वाशिंग मशिन देंगे ही तबी वीबा की मा बोल पड़ती है सवाल भी पूछा तो क्या वैसे भाई सहाब मशिन की तो फिर भी कपड़े धोने की कापिसिटी होती है मतलब जो बिट्या दे रहे ना वीबा इसे कपड़े धोने का बहुत शौक है ये आप लोगों की क्या आस, पडोज, गाउ, महली सब की कपड़े धो दे और उफ तक ना करे बाहर देखा नहीं आपने कितने कपड़े सूख रहे हैं सब हमारी बिट्या नहीं तो धोये हैं वस्वी करो नम्मा, शर्मारी इतनी तारिव सुन कर और तो और एक दाग निकाल कर दिखाओ तो मान जाओ, हाँ अच्छा, अच्छा, माफ करना बेटा, मैंने गलत समझा हमें तो रिष्टा बहुत पसंद है और ऐसे जुड़ जाता है रिष्टा कपड़े धोने का शौक रखने वाली विभा का उसकी शादी हो जाती है कोईला फैक्टरी में काम करने वाले कल्लो के साथ शादी के बाद अचानक विभा चिल लाती हुई सास के पास आती है सासमा, अरे सासमा कहा है आप? ये तो दोखा है दोखा दिया आप लोगोंने मुझे इसे ससुर्गे चक्कर के बारे में पता चल गया अरे तो उसमें तुझे क्यों धोखा मिला है अरे नल में पानी नहीं आता कपड़े कैसे कब दो लेंगे अच्छा अच्छा तुझ पानी नहीं आ रहा उसके बात कर रही है तो आपने क्या सोचा कुछ नहीं, अच्छा, तेरी माँ ने कहा था कि कपड़े दोने का शॉक है, तुझे याद आया मुझे शॉक शॉक बोल कर कपड़े दोने वाले मेरे जुनोन को कम ना किसा सुमा कपड़ा दोना मेरा गुरूर है तभी पती भी वहाँ आ जाता है अभी अभी मैंने इसे सनी दियोल की फिल्म दिखाई है, उसे के डायलोग मार रही है मा अच्छा सुन, साफ साफ बता रही हूँ, पानी सुब़ चार से छे और शाम को दस से बार आता है, समझी वीबा टाइमिंग सुनकर हैरान हो जाती है ये क्या भूतों का महला है, सुब़ चार बजे उटकर कौन कपड़ी दोता है चार बजे टंकी में पानी जाता है, फिर सारा दिन धूना ना, किसने मरा किया अरे कैसे बात कर रही है, 200 लिटर की टंकी में कितने कपड़े दोलूगी मैं, सुब़ ये उट जाओंगी मैं अब क्या था, विबा सुब़ चार से लेकर रात के बारा बजे तक कपड़े ही धोती रहती एक रोज सास पड़ो से निकल कर कहीं जारी होती है, कि साथ वाली कहती है हाँ कल्लू की मा, सरा ये बताओ, कि दो साड़ी है, दो बिलाउज, और एक पैटिकोट, और एक नाड़े वाला लंबा कच्छा हाँ, तो? अरे तो क्या, कितना लोगी धुलाई ये बताओ? धोबन दिख रहे हैं हम क्या? हमारे पती सरकारी नौकरी से अभी अभी रिटायर हुए है, और बेटा सुपर्वाइजर है कोईला फैक्टरी में, धोबन समिझ रखा है हमें हाई रे कल्लू की अमा माफ कर दो, वो तो महले में यही सब बत्या रहे थे, कि तुमने बहु को कपड़ा धुलवाने के काम में लगा दिया है सास को पडोसन की बात सुनकर गुसा आ जाता है, वो घर पहुंचती है जहां घर के बाहर ही इतने सारे कपड़े सुख रहे होते हैं, जितने की किसी धोबन के घर पर अरे ओ कल्लू की दुलन, बहा निकल माजी यहीं, यहीं आजाओ बातरूम में चादर दो रहे हम अरे अभी हम धोते हैं तुमको बहा निकलो यह आस पडोस वाले बोल रहे हैं कि हम बहु से कपड़े धुलवा धुलवा कर उसे कपड़ा धोने वाली बना दिये हैं अरे छोड़ो ना माजी, किन लोगों की बातों में आती हो आस पास के लोगों का तो काम ही होता है कि वो किसी तरह सास बहु को लड़ा दे बहु सारे घर के कपड़े धुती है, ये क्या कम है? बोलिए सास को भी लग जाता है कि वो बहु का ये संकीपन नहीं चुड़वा सकती इससे अच्छा है कि खोदी चूप हो जाए एक रोज सास और बहु मंदिर जाते हैं, जहाँ सास की साड़ी वहाँ खड़ी भीख मांगने वाली से मिलती है माजी क्या बात है? आपकी साड़ी उस भिखारन से कितनी मिल रही है ना? हाँ हाँ देखो तो दोनों की साड़ी मिल रही है क्या बात है करलो कि अमा दुम खुद को तो अफसर की बीवी बताती हो। और ऐसी सिम्पल सी प्लेन साडी पहन कर घूमती हो। सिंपल और प्लेन नहीं है ये साड़ी तो क्या सोने के धागे से फूल बने हैं? कुछी भी सासु मा, कुछी भी हाँ बने थे इस साड़ी में सोने के धागे से फूल मेरे पती लेकर आये थे मदरा से specially मेरे लिए तसजार की सास उस वक्त कुछ नहीं कहती लेकिन बहु के साथ घर आती है और अलमारी से अलबम निकाल कर लाती है ये साड़ी देख रही है, ये वही साड़ी है जिसे मैंने अभी पहना था इस साड़ी में ये जो चमकदार फूल दिख रहे हैं ना ये सोने के धागों से काड़े गए हैं लेकिन तू लोकल वाशिंग मशीन ब्रश से घिस घिस कर सारे फूलो को निकाल कर साड़ी प्लेन कर दी मुझे माफ कर दीजी सासुमा और तो और जब मैंने तुझे तेरी गलती के लिए कुछ नहीं कहा लेकिन तू ने तो सबके सामने मेरा मजाख ही बना दिया क्यों? बहु को समझ में आ जाता है कि अब से उसका कपड़ी धोना बंद